दोस्तों ये कहानी जियाकिन्तो नाम के ऐसे आदमी के बारे में है जो अपने त्रीन दरजन फैमिली मेंबर के साथ रूम के एक छोटे से गटर के जैसे रूम में रहता है दरसल जियाकिन तपने पूरवज फैमिली के साथ रहता है इसलिए उसके फैमिली में टोटल 36 मेंबर है लेकिन उनके पास रहने के लिए सिर्फ एक ही छोटा सा घर है इसलिए उन्होंने उस घर को गोधाम से भी बत्तर हालत कर दिया है उनके घर में प्राइवेसी नाम की कोई भी चीज नहीं थी क्योंकि उनके घर में सिर्फ एक ही बात्रूम था जिसमें जियाकिन तो सारा दिन बैठा रहता था जिस वज़े से उनके घर में बच्चे से लेकर जवान औरत नंगी होकर उनके सामने कपड़े बदलते थे और इस चीज को करने में उन्हें कोई भी शर्म महसूस नहीं होती थी दरसल कई सालों पहले जियाकिन तो अपनी एक आग को गवा दिया था जिस वज़े से उसे इंसुरंस कमपणी से धेर सारा पैसा मिला है लेकिन इतनी गरीबी होने के बाव जुद वो इन पैसों को अपने फैमिली के साथ बाटना नहीं चाहता है इसलिए जब भी उसका बेटा उससे पैसे मागने के लिए आता है तब यो उसे पैसे देने से इंकार कर देता है और उसे मार कर वहां से भगा देता है साथ ही साथ ज्याकिन तो जब सोता है तब यो अपने साथ एक बंदू को रखता है क्योंकि वो जानता है कि उसके सोते ही उसके घर के कोई ने कोई उसका पैसा चोरी कर लेगा इसलिए एक आख फूटने के बाद से उसने अपनी दूसरी आख कभी भी बंद नहीं किया यहां तक कि रात को वो जाग कर अपने पैसों का पहरा देता है साथ ही साथ उसे अधेर उम्र की औरतों को छेड़ने में भी काफी मजा आता है इसलिए मौका मिलने पर वो इस नेक काम को करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ता एक आख फूटा हुआ होने की वज़े से वो लड़कियों को आँग भी मारता है और लड़कियों को इसके बार में पता भी नहीं चलता खेर वो लोग जिस सरीफों के महले में रहते हैं उस महले के ज़्यादा तर सरीफ लोग चोरी करना ही पसंद करते हैं जिससे उन्हें रोजकार के साथ साथ दो वक्त की हराम का खाना भी मिल जाता है जिया किंतो की बड़ी बेटी पैसे कमाती है लेकिन इसके लिए वो किसी भी हद दक जा सकती है दूसरी तरब उसकी छोटी बेटी दूसरों के घर में पोचा लगाने का काम करती है और एक दिन जब वो अपनी बड़ी बेहन के साथ जा रही थी तब ही वो उससे कहती है कि पैसे कमाने के लिए ये सब कुछ करना ठेक नहीं है जिसको सुनकर बड़ी बेहन कहती है कि दूसरों के घर में पोचा लगाने से ये काम बहुत बहतर है खैरदर जिया किंतो का छोटा बेटा पैर में वैक्सिंग करता है और प्रोस्टिट की तरह सज कर लोगों को पागल बनाकर पैसे कमाता है जिया किंतो की फैमिली में इतनी गरीबी थी कि सुबह से लेकर शाम तक उनके घर में खाना पीना के साथ साथ मार्पीड भी चटनी की तरह परोसा जाता था जिया किंतो अपने पैसों को लड़कियों के उपर और दारू पीने के लिए खर्च करता थ कि उसने किस काम से पैसों को खर्च किया इसलिए हर रोज पैसों को गिनकर उसे अलग अलग जगे पर चुपाता था और पैसों को चुपाने से पहले वह अपनी बुड़ी मा को हर रोज एक कपड़े से ढग देता था एक दिन जिया किंतो की फैमिली को पता चलता है कि उसक गरीबी इतनी कूट कूट कर भरी हुई थी कि पैसों के लिए वो लोग किसी भी काम को करने से मना नहीं करते थे। जबकि ज्याकिंतों के पास धेर सारा पैसा था लेकिन वो उन पैसों को अपनी अयासी में ही उड़ाता था। एक दिन वो दारू पी कर रात में जब सो रहा था तब यो सपने में देखता है कि उसके फैमिली में उसका सारा पैसा चोरी कर लिया है और उससे वो लोग एश कर रहे हैं। गोली मार देता है। जीस वज़े से उसे पूलिस एरेस्ट कर लेते हैं लेकिन अगले ही दिन वो पैसों के दम से जेल से छूट जाता है। दूसरी तरफ घर के सभी लोग उन पैसो को घर के चारों तरफ ढून रहे थे लेकिन उन्हें वो पैसा कहीं पर भी नहीं मिल रहा था। तब ही वाँ पर जियाकिंतो आ जाता है और वो सिधा बात्रूम में जाकर उन पैसो को निकाल लेता है। दरसल जियाकिंतो ने बात्रूम में पैसे छुपाया था लेकिन नशे में होने की वज़े से उस दिन उसे ये बात याद नहीं था खेर उसके जाने के बार घर के सभी लोग उस आदमी को बहुत बुरी तरीके से मारते हैं जिसने कहा था कि उसने बातरूं को अच्छी तरीके से चेक किया है उधर जियाकिन तो जब एक जगे पर दारू पी रहा था तब यो एक प्रोस्टिट्यूट को देखता है और उसके पास जाकर उससे बात करता है जियाकिन तोस से कहता है कि वो काफी अकेला है और उसे उसके घर में कोई भी प्यार नहीं करता है और सबी लोग उसके पैसों को उसे छिनना चाते हैं जिसके बाद ज्याकिन तो उस औरत के साथ काफी गुल चड़े उड़ाता है और रात को वो उसे अपने घर ले कर जाता है यहाँ पर वो अपनी बीबी को उसके बिश्टर से उठने के लिए कहता है और कहता है कि यह आज से मेरी दूसरी बीबी है जिसके बाद दिन के दिन वो उस प्रोस्टिट्यूट के उपर काफी घुल मिल जाता है और वो उसके उपर उन पैसो को भी खर्च करने लगता है जिसको उसने अपनी बीबी और बच्चे को भी नहीं दिया था साथी साथ वो घर के लोगों को जाहिल करने में कोई भी कसर नहीं छोड रहा था जिस वजय से घर के सबी लोग उससे नफरत करने लगे थे और उसे मारने के लिए वो लोग प्लैन बनाने लगते हैं जैसे कि सिध्धुम उसे वाला को मारने के लिए भी प्लैन बनाया गया था खेर एक दिन जब घर के सभी लोग चर्च जाते हैं तब ही वो लोग वहाँ पर इस गटना को अंजाम देने का फैसला करते हैं जिसके बाद वो लोग एक गाड़ी में भैसो की तरह लोड होकर एक रेस्टूडन पर जाते हैं जहाँ पर पहुँचकर वो लोग जियाकिन्तों के खाने में जहर मिला देते हैं जियाकिन्तों जब उस खाने को खाता है तब उसे पहले तो कुछ भी समझ में नहीं आता लेकिन थोड़ी देर में वो समझ जाता है कि उसके खाने में जहर मिलाया गया है इसलिए वो उन लोगों से कहता है कि मरने से पहले मैं पुलिस को इसके बारे में बता दूँगा कि तुम सबीने मिलकर मेरे खाने में जहर मिलाया है जिसके बद वो cycle लेकर वहां से police station जाने लगता है जबकि उसे police station की बजाए hospital जाना चाहिए था दरसल जियाकिन तो अपने आपको बचाने के लिए नहीं बलकि उन लोगों को मरवाने के लिए जा रहा था लेकिन जहर खाने की वज़े से वो ज्यादा दूर तक नहीं जा पाता और एक नदी के किनारे आकर गिर जाता है अब क्योंकि उसने पूरा खाना नहीं खाया था इसलिए वो उल्टी करके उस खाने को निकाल देता है जिसमें जहर मिला हुआ था जिस वज़े से वो बच जाता है इसके बाद वो रात में अपने घर में दारू छीड़ा कर उसमें आग लगा देता है और दूर से अपने परिवार को मर्त हुए देखने लगता है लेकिन इससे पहले कि वो आग पूरे घर में फैल जाता घर के सभी लोग इसके बार में जान जाते हैं और वो लोग घर से बाहर निकल जाते हैं बाहर वो लोग जियाकिन्तों को एक पेड में चड़ावा देखते हैं और उसे पत्थर फिरकर फिर से जान से माने की कोशिश करते हैं लेकिन इससे उसे कुछ भी नहीं होता अगले दिन वो सभी लोग उस घर को ठीक करने की कोशिश करते हैं और वहीं दूसरी तरब जियाकिन्तों उस घर को एक आदमी को बेच देता है ताकि उसकी फैमिली बेसारा होकर रास्ते में भीक मांगने में मजबूर हो और वो उन पैसों को लेकर उस पोस्टिटूट के इसके कुछ दिन बाद वो आदमी जिसने उस घर को खरीदा था वो अपने फैमिली के साथ जो की लोकल ट्रेन की तरह ही खतम नहीं हो रहा था उनको लेकर जियाकिन्तों के घर पर आता है जो की अभी उसका हो चुका था वो जियाकिन्तों के फैमिली को घर को खाली करने के कहता है लेकिन वो लोग घर को खाली तो नहीं करते बलकि हाथा प्राई में उतर आते हैं इसके बद अगले सीन में हम देखते हैं कि जियाकिंत अपने पैसों से एक गाड़ी खरीता है और वो उस गाड़ी को लाकर सिधा अपने घर में घुसा देता है जिससे उनका घर गटर से कबाड़ खाने में बदल जाता है लेकिन वो लोग उस कबाड़ खाने को गिरने से रोकते हैं और फिर वो दोनों फैमिली ही उस घर में ही रहने लगते हैं जहां पर जियाकिंत अपने तीन दर्जन फैमिली मेंबर और दो बीबी के साथ रहता था वहीं दूसरी तरफ व रखता है वो चाहता तो है उस घर के सभी लोगों को मार कर उस घर के यानि उस गटर का राजा बनना जिसके लिए वो रात बर जरकर प्लैन बनाता है और दोस्त इसी के साथ ही इस मुवी की कहानी खत्म हो जाती है